अनुरोध करती हूं मऊ से माननीय विधायक श्री अजय पाल सिंह जी से कि वो हमें संबोधित करें।
माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष सोनिया गांधी जी, रेल मंत्री lalu prasad yadav जी, युवा सांसद rahul gandhi जी, रेल राज्य मंत्री श्री वेलू जी, रेलवे के अन्य अधिकारीगण एवं मंच पर उपस्थित माननीय विधायकगण, सरेनी raibarelly जनपद की सभी दूर दूर से आए हुए नौजवान साथियों, सभी का मैं इस मंच पर स्वागत करता हूं मंच से। और इस रेल कोच कारखाने के निर्माण के शुभारंभ के लिए एक बार पुनः जो 4 महीनों से आप लोग इंतजार कर रहे थे कि कब इसका शुभारंभ होगा, आज वो शुभ घड़ी आ गई है। इससे आप सबकी तमाम जो भी उम्मीदें थी वो खरी उतरेगी और इतना ऐसा ही आगे हम लोगों को विश्वास है कि सोनिया जी के हाथों, राहुल जी के हाथों इस क्षेत्र का दर दर विकास होता रहेगा। धन्यवाद। जय हिंद।
अनुरोध करती हूं बछरावा से माननीय विधायक श्री राजाराम त्यागी जी से कि वो हमें संबोधित करें।
आबे जमजम की तरह पवित्र और गंगा की तरह निर्मल raibarelly की ही नहीं पूरे देश की हमारी नेता परम श्रद्धेया सोनिया गांधी जी और पूरे देश के युवा तुर्क के भाग्य विधाता आदरणीय rahul gandhi जी, रेल विभाग को आधुनिक टेक्नोलॉजी में ले जाने वाले परम श्रद्धेय लालू यादव जी, आदरणीय रेल राज्य मंत्री आदरणीय वेलू जी, हम आज raibarelly की इस धरती पर आदरणीय सोनिया गांधी जी, आपने जो एक नया इतिहास दिया है raibarelly के नौजवानों को, raibarelly का इतिहास आज देश के स्वर्णाक्षरों में लिखा जाएगा। मैं सिर्फ दो बातें कहना चाहता हूं। सिर्फ एक, माननीय राहुल जी का क्षेत्र lalganj से raibarelly, अकबरगंज, सिंहपुर, सिमरौता, माननीय राहुल जी उधर हमारी विधानसभा के से आपका क्षेत्र है और lalganj एक स्वर्णाक्षरों में लिखा जा रहा है, इसलिए यहाँ से एक रेलवे लाइन की मांग करता हूं कि माननीय राहुल जी से lalganj और raibarelly, महाराजगंज, सिंहपुर, गोरखपुर सीधे जुड़ जाए, बड़ी कृपा होगी। वह दूसरी इच्छा हमारी मांग है, माननीय सोनिया जी, आदरणीय राहुल जी, नौजवान raibarelly का नौजवान आपकी ओर देख रहा है। हमारी हाथ जोड़कर केवल विनती है कि इस रेल को कारखाने में raibarelly अमेठी के नौजवानों को अलग से कुछ ना कुछ आरक्षण दें, ताकि raibarelly का नौजवान पूरी तरीके से समाविष्ट हो जाए। बड़ी कृपा होगी। मैं बछरावां विधानसभा के अनुसूचित समाज के कार्यकर्ताओं की ओर से, अनुसूचित समाज के जनता की ओर से, अनुसूचित विधायक होने के कारण एक बार आपको बहुत ढेर धन्यवाद देता हूं, आभार प्रदर्शन करता हूं। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।
अनुरोध करती हूँ सलोन से माननीय विधायक शिव बालक पासी से कि वो हमें संबोधित करें।
समारोह की अध्यक्षता कर रहे सम्मानित अध्यक्ष जी, पूज्य श्रीमती सोनिया गांधी जी, माननीय रेल मंत्री जी, माननीय रेल राज्य मंत्री जी, सम्मानित जनरल मैनेजर साहब और पूज्य राहुल गांधी जी, हमारे साथ मंच पर बैठे हमारे सभी सम्मानित विधायकगण, सम्मानित अधिकारीगण और क्षेत्र के raibarelly जनपद और आसपास के उपस्थित हमारे सभी सम्मानित भाइयों, माताओं और बहनों, कांग्रेस के सभी संगठनों के हमारे सभी सम्मानित कांग्रेस जनों, श्रीमती गांधी जी, आपने raibarelly में इस रेल कोच फैक्ट्री का शिलान्यास कर या इसकी स्थापना करके आपने केवल raibarelly का कल्याण नहीं किया है, अपितु पूरे प्रदेश का कल्याण किया है। मैं सारी जनता को सबके सामने ये सबको याद दिलाना चाहता हूं कि प्रदेश सरकार की लाखों अड़ंगेबाजी के बाद नेहरू खानदान के आन बान के मुताबिक आपने हर हर परेशानी को झेल करके और इस रेल कोच फैक्ट्री का शिलान्यास करके ही दम किया, इसकी स्थापना करके ही दम लिया। इस जगह मुझे संस्कृत का एक श्लोक आता है मैडम, यान्ति न्याय सुप्रवृत्तस्य त्रियंचो अपि सहायताम। जिसकी न्याय में प्रवृत्ति है उसके पशु पक्षी तक सहायता करती है। अनध्वानम तो गच्छन्ति, गलत रास्ते पर चलने वाले के लिए उसका सोदरो अपि विमुंचति, सगा भाई भी उसका साथ छोड़ देता है। मैडम, मैं आपको इस अपार जनसमूह के साथ आपको विश्वास दिलाना चाहता हूं कि जिसने आपका विरोध किया उसका सफाया समझ लीजिए आप, इसी जगह उसका सगा भाई भी साथ छोड़ देगा।
मैं आपको बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं, आभार व्यक्त करता हूं। जय।
अनुरोध करती हूं जगदीशपुर से माननीय विधायक श्री राम सेवक धोबी जी से कि वो हमें आकर संबोधित करें।
माननीय सोनिया गांधी जी और rahul gandhi जी उनके साथ में आए हैं। आज एक चीज की बड़ी चर्चा हुई रेल की, तो मैं भी बिल्कुल आपका पड़ोसी हूँ, ज्यादा नहीं कहूँगा। एक रेल हमारे एक प्रस्ताव पहले चल रहा था, अब नहीं है। अमेठी से मुसाफिर खाना मिलवा दें, आने जाने को लोगों को बहुत छोटा रोड दे रहे हैं, लेकिन इसको जरूर करें। अमेठी से सुल्तानपुर। हाँ, धन्यवाद।
और अब मैं अनुरोध करती हूं raibarelly से माननीय विधायक श्री देवीदयाल शास्त्री जी से कि वो हमें संबोधित करें।
कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष माननीय श्रीमती सोनिया गांधी जी और माननीय rahul gandhi जी, सम्मानित रेल मंत्री माननीय श्री lalu prasad yadav जी, सम्मानित मंच, सम्मानित बहनें, सम्मानित भाइयों, मैं सबसे पहले इस जन सैलाब का हृदय की गहराइयों से स्वागत करता हूं। आप सबने माननीय सोनिया जी के आशीर्वचन प्राप्त करने के लिए और उनके स्वागत में अपनी उपस्थिति दी है। मैं बार बार हृदय की गहराइयों से आपका स्वागत करता हूं, आप सबका स्वागत करता हूं। और दो पंक्तियां माननीय राहुल जी के लिए हैं कि ऊंचाइयों पर तुम्हें देख के हैरान हैं बहुत लोग, ऊंचाइयों पर तुम्हें देख के हैरान हैं बहुत लोग, पर किसी ने आपके पैर के छाले नहीं देखे हैं। धन्यवाद। जय हिंद।
बहुत बहुत शुक्रिया। और अब मैं माननीय केंद्रीय रेल मंत्री श्री लालू प्रसाद जी से गुजारिश करती हूं कि वो यूपीए अध्यक्षा माननीय श्रीमती सोनिया गांधी जी को प्रतीक चिन्ह भेंट करें। प्रतीक चिन्ह सर नहीं। आग्रह करती हूं माननीय केंद्रीय रेल मंत्री श्री लालू प्रसाद जी से कि वो हर दिल अजीज देश के युवा नेता माननीय rahul gandhi जी को प्रतीक चिन्ह भेंट करें।
अब मैं अनुरोध करती हूं माननीय विधायक सरेनी श्री अशोक सिंह जी से कि वो माननीय यूपी अध्यक्षा सोनिया गांधी जी को प्रतीक चिन्ह भेंट करें। माननीय केंद्रीय रेल मंत्री श्री लालू प्रसाद जी को भी प्रतीक चिन्ह भेंट करेंगे श्री अशोक कुमार सिंह जी। माननीय राहुल गांधी जी सांसद लोकसभा को प्रतीक चिन्ह भेंट करेंगे श्री अशोक कुमार सिंह जी। और अब मैं श्री उमाशंकर मिश्रा जी अध्यक्ष जिला कांग्रेस कमेटी से अनुरोध करती हूं कि वो माननीय सोनिया गांधी जी, माननीय केंद्रीय रेल मंत्री श्री लालू प्रसाद जी, माननीय लोकसभा सांसद राहुल गांधी जी का स्वागत फूलों से करें। आगे जाइए, आगे जाके बोलिए। अब श्री अशोक सिंह जी राष्ट्रीय महासचिव राष्ट्रीय जनता दल, माननीय सोनिया गांधी जी, माननीय केंद्रीय रेल मंत्री श्री लालू प्रसाद जी, माननीय राहुल गांधी जी का स्वागत फूलों से करेंगे। और अब हम आग्रह करते हैं संयुक्त प्रगतिशील गठबंधन अध्यक्षा माननीय सोनिया गांधी जी से कि वो अपने कर कमलों द्वारा इस परियोजना की पट्टी का अनावरण बटन दबाकर करने का कष्ट करें। raibarelly की जनता का सपना जो आज साकार होने जा रहा है, बहुत बहुत शुक्रिया। और अब मैं आमंत्रित करती हूं देश के चहेते युवा नेता, हर दिल अजीज नेता, लोकसभा सांसद माननीय श्री राहुल गांधी जी को कि वो अपनी राय से हमें अवगत कराएं।
श्रीमती सोनिया जी, रेल मंत्री lalu prasad yadav जी, वेलू जी, हमारे सब विधायकगण, रेलवे से आए अधिकारी, भाइयों और बहनों, आप सबका यहां स्वागत। मैं सांसद अमेठी का हूं, मगर काम मेरा अमेठी और raibarelly दोनों में होता है और मैं अपने आप को यहां का जूनियर सांसद मान के चलता हूं। पिछले 5 साल सोनिया जी ने यहां पे बहुत काम किया है। हर महीने यहां आती हैं और आपसे मिलती हैं, मगर सबसे बड़ा काम जो पिछले 5 साल में हुआ है वो इस रेल फैक्ट्री का हुआ है और इस काम से raibarelly को और अमेठी को दोनों को फायदा होगा। डायरेक्ट फायदा 8,000 लोगों को होगा जिनको यहां रोजगार मिलेगा, मगर ये रेलवे कोच की फैक्ट्री है तो ये एक अकेली फैक्ट्री नहीं लगेगी, इसको सपोर्ट देने के लिए काफी ऑक्सिलरी की फैक्ट्री लगेंगी और बहुत इंडस्ट्री यहां आएगी। हिंदुस्तान में 2 और ऐसी फैक्ट्रियां हैं, एक तमिलनाडु में है और एक कपूरथला में है। और मुझे अभी बता रहे थे कि जब ये फैक्ट्री कपूरथला पहुंची, कपूरथला बिल्कुल बदल गया। जिस प्रकार रेलवे फैक्ट्री ने कपूरथला को बदला, उसी प्रकार ये फैक्ट्री raibarelly को बदल डालेगी।
मगर ये एक कदम है। आगे आने वाले समय में हम ऐसे और बहुत कदम चलेंगे, लगाएंगे और raibarelly को, अमेठी को आगे बढ़ाएंगे। मेरी सोच है कि अगर raibarelly को, अमेठी को आगे बढ़ाना है तो दो चीजों की जरूरत है, एक है रोजगार और दूसरी शिक्षा। शिक्षा पर सोनिया जी ने और मैंने raibarelly अमेठी में काफी काम किया है। आप जानते हैं यहाँ पे FTDI का इंस्टीट्यूट खुला है, निफ्ट का इंस्टीट्यूट खुला है, इंदिरा गांधी उड़ान एकेडमी में काम हुआ है। तो ये दो एरिया है हमारे फोकस के, शिक्षा और रोजगार, और इनके साथ हम raibarelly को, अमेठी को आगे बढ़ाएंगे। एक बार फिर मैं लालू जी का बहुत धन्यवाद करना चाहता हूं कि उन्होंने ये रेलवे फैक्ट्री raibarelly भेजी। जहाज में मुझसे ये कह रहे थे कि रोजगार के अलावा यहां वो ट्रेनिंग का भी एक सेंटर खोलेंगे, तो इसके लिए भी उनका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।
बहुत बहुत शुक्रिया। माननीय रेल मंत्री श्री लालू प्रसाद जी का अथक प्रयास, बेपनाह मेहनत का नतीजा है कि आज भारतीय रेल विश्व की नंबर 1 रेल बन रही है। आपने रेलवे का जादुई कायाकल्प करने में बेपनाह कामयाबी हासिल की है। मैं गुजारिश करती हूं माननीय रेल मंत्री श्री लालू प्रसाद जी से कि वो हमारा मार्ग प्रशस्त करें।
देश के और यूपीए के माननीय नेता सोनिया गांधी जी, देश के उदयमान युवा नेता, प्रखर नेता माननीय सांसद राहुल गांधी जी, मेरे साथी रेलवे राज्य मंत्री बेलू जी, रेलवे बोर्ड के chairman Jena ji, general manager Uttar railway Sahay ji, माननीय विधायक अशोक सिंह जी, सभी माननीय विधायकगण, राष्ट्रीय जनता दल के युवा के नेता अशोक सिंह जी, यहाँ उपस्थित सभी नागरिक भाई बहन, नौजवान साथियों, माता और बहनों, प्रेस मीडिया के सब साथीगण, आज का दिन raibarelly उत्तर प्रदेश एवं भारत के लिए ऐतिहासिक दिन है, जब देश में तीसरे रेल कोच फैक्ट्री का निर्माण का कार्य का शुभारंभ माननीय यूपीए अध्यक्ष श्रीमती सोनिया गांधी जी के कर कमलों से।